अब हम कुछ इस अध्याय के एक दूसरे मुद्दे पर चलते हैं और वह है भारतीय नागरिकता। भारत में नागरिक बनने के लिए क्या नियम है? ये बात तो हो गई कि एक अच्छा नागरिक किसे होना चाहिए। ये बात हो गई कि बुरा नागरिक क्या है, अच्छे नागरिक बनने में क्या बाधाएँ हैं, उसका क्या निराकरण है। लेकिन आखिर भारत में कौन नागरिक बन सकता है, कौन नहीं, उसके क्या आधार हैं, ये जानना हमको ज़रूरी है। तो अब हम इसके अगले उस पर बढ़ते हैं, भारतीय नागरिकता अर्थात Indian citizenship. Indian citizenship Indian citizenship, भारतीय नागरिकता की यदि हम बात करें तो भारतीय नागरिकता पाने की कुछ विधियाँ हैं। आपको याद होगा मैंने शुरू में बिल्कुल बताया था कि नागरिकता पाने के क्या आधार हो सकते हैं, और उन आधारों में से एक आधार मैंने बताया था विधि। मैंने जन्म आधार की चर्चा की थी, उसके बाद मैंने बताया था भूमि भी आधार होती है। जो ये कुछ ऐसे आधार हैं जो पूरी दुनिया में है, पांच तरीके की शर्तें पूरी दुनिया में कॉमन हैं, जिसका जिक्र मैंने पूर्व में किया था। अब यहाँ पर मैं भारत के संदर्भ में विशेष चर्चा कर रहा हूँ, जो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है समझने के लिए। भारतीय संविधान में जो 1950 26 जनवरी को लागू हुआ, उसके दूसरे अनुच्छेद में मैंने बताया आपको, दूसरे भाग में दिया हुआ है, और दूसरे भाग में आर्टिकल 5 से 11, इसमें इस प्रकार इन धाराओं में नागरिकता संबंधी बातें कही गई हैं। हर धारा में क्या-क्या है इस पे हम आगे बात करेंगे। अभी आप समझ लें कि भारतीय नागरिकता से संबंधित धाराओं का उल्लेख भाग दो धारा पाँच से ग्यारह में है, और ये कब से लागू हुई? 26 जनवरी से। अब हम देखते हैं इसमें प्रावधान क्या थे। 26 जनवरी से लागू हुई तो प्रावधान क्या थे। सबसे पहली चीज तो ये समझनी होगी कि जैसे ही भारत स्वतंत्र होता है बहुत सारी समस्याएं सामने खड़ी हो जाती हैं, और उसमें एक बहुत बड़ी समस्या थी विभाजन की। विभाजन के कारण क्या हो रहा था, भारत से लोग पाकिस्तान आए, पाकिस्तान से भारत गए, भारत के बहुत से लोग जो विदेश में थे पुराने भारत में, वो पाकिस्तान के होंगे कि भारत के होंगे, आदि आदि समस्या थी। अर्थात 1947-48 की तत्कालीन समस्याओं को मद्देनजर रख के आनन फानन में नागरिकता को लेकर कुछ बातें हमारे संविधान में डाल दी गई। आनन फानन इसलिए कह रहा हूँ कि उस समय हमारे लिए मुख्य मुद्दा कुछ और ही था। देश को एकजुट रखना, कानून संविधान बनाना, पार्टीशन से या विभाजन से होने वाली समस्याओं को झेलना, नई शासन व्यवस्था प्रारंभ करना, सेना तैयार करना आदि आदि। तो उसमें नागरिकता का मुद्दा उस हद तक थोड़ा सा नीचे था और वो मुद्दा भी भारत और पाकिस्तान के बीच ही था। तो आखिर कौन क्या क्या बिंदु उस समय रखेगा? पहला, इस संबंध में जो प्रावधान रखे गए उसमें सबसे पहला प्रावधान था जन्म से संबंधित, जन्म के आधार पर नागरिकता। बड़ा सबसे सरल था कि जिनका जन्म भारत में 26 जनवरी 1950 से पहले हुआ है, यानी संविधान लागू होने से पहले, वे भारत के नागरिक हैं। बड़ा सरल। 26 जनवरी 1950 के पहले जो लोग भारत में रह रहे हैं, निवास कर रहे हैं, वे वहाँ के नागरिक। और इसमें उन्होंने ये कहा कि बशर्ते उसका जन्म यहाँ हुआ हो, उसके माता-पिता में से किसी एक का जन्म हुआ हो, और जो ये संविधान लागू होने के पाँच वर्ष पहले से यहाँ रह रहे हों। देखिए तीन बिंदु। पहला तो मैंने बताया कि नागरिकता के लिए पहला आधार जन्म संबंधी था, और वो जन्म संबंधी आधार में पहला तीन शर्तें थीं। पहला, 26 जनवरी 1950 से पहले रह रहा हो। दूसरा, माता-पिता दोनों में से कोई एक यहाँ के नागरिक हो, कोई एक का जन्म अविभाजित भारत में हुआ हो। ये बात बड़ी स्पष्ट है, नागरिक नहीं, उन दोनों में से किसी एक का जन्म अविभाजित भारत में हुआ हो, यानी उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले किसी एक का जन्म हुआ हो, तो उसका बच्चा भारत का नागरिक रहेगा। और तीसरा था कि 26 जनवरी 50 के पाँच वर्ष पहले से वो यहाँ रह रहे हों, तभी वो भारतीय नागरिक बनेंगे। ठीक, तीन बातें, ये जन्म से संबंध और बड़ा सरल है। 26 जनवरी को उन्होंने एक, एक, एक तारीख मान ली, संविधान लागू होने के दिन की तारीख, और उसके आधार पर तय कर दिया ये तीन बिंदु। और ये आधार जन्म आधारित निर्णय था।
क्योंकि उस समय भारत पाक शरणार्थियों की समस्या बहुत ज़्यादा थी। शरणार्थियों को लेकर बड़ा समस्याएँ थी। शरणार्थी मतलब एक देश से दूसरे देश आने जाने वाले लोग। लाखों लोग भारत छोड़कर पाकिस्तान गए, उनकी नागरिकता पे सवाल उठा। पाकिस्तान के लोग भारत आए, उनकी नागरिकता पे सवाल उठा। बहुत से भारतीय लोग पाकिस्तान गए और कुछ समय बाद किन्हीं कारणों से भारत वापस आने लगे, उनका क्या होगा? तो ये शरणार्थी इनके मदर मद्देनजर रखते जो एक तत्कालीन समस्या थी, उन्होंने नागरिकता में कुछ और बिंदु डाले। जैसे उन्होंने दूसरा बिंदु कहा था कि जो पाकिस्तान से यहाँ आए हैं उन्हें शरणार्थी कहा जाएगा। पहली बात उन्होंने साफ कर दी, शरणार्थी कौन? जो भी पाकिस्तान से यहाँ आया हो। अब उनको हम नागरिकता देंगे, आए हैं कोई बात नहीं। ऐसा होता है कि हाँ उन्हें भारत पसंद है, विभाजन के समय उन्होंने निर्णय ले लिया कि वो भारत में रहेंगे तो भारत आना चाहते हैं। तो उसमें पहली बात, शरणार्थी कौन? पाकिस्तान से आए हुए लोगों को शरणार्थी कहा गया और उनको कुछ शर्तों के आधार पर उन्हें नागरिकता प्रदान की गई। वे शर्तें क्या थीं? पहली बात कि अविभाजित भारत में पैदा हुआ है, उनके दादा दादी नाना नानी अविभाजित भारत में पैदा हुए हों। देख लीजिए, यदि शरणार्थी अविभाजित भारत में पैदा हुआ और उसके दादा दादी नाना नानी अविभाजित भारत में पैदा हुए, तो ऐसे शरणार्थी 19 जुलाई 48 तक भारत आ गए हों। देखिए, एक तारीख उन्होंने तय की, 19 जुलाई 48 क्यों? उस दिन ये वाला कानून लागू हुआ था। ये वाला कानून संविधान निर्माण के पहले ही लागू हो गया था। संविधान निर्माण कब हुआ? 26 जनवरी। संविधान लागू कब हुआ? 26 जनवरी 1950 को। तो उन्होंने स्पष्ट कहा कि 19 जुलाई 1948, ये तारीख आप याद रखें। एक तारीख थी 26 जनवरी 1950, जिसे हम गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं। दूसरी तारीख हो गई 19 जुलाई 48। इस तारीख को जो के पहले तक जो भारत आ गए और छह माह रह लिए, इस तारीख के पहले जो भारत आ गए और आने के बाद छह माह का काल उन्होंने गुजार लिया हो, वो भारत के नागरिक बनने के लिए अनुमति प्राप्त कर सकते हैं।
देखिए, मैं फिर से दोहरा रहा हूँ 19 जुलाई 48 के पहले आ गए हों, भारत में उन्होंने छह माह रहकर अपना पंजीकरण करा लिया हो। पंजीकरण यानी रजिस्ट्रेशन, इस पे मैं और संक्षिप्त में चर्चा करूँगा। फिलहाल याद रखें, आना कब? 19 जुलाई के पहले। पंजीकरण कराना कब? छह माह रहने के बाद। ऐसा नहीं कि बस आ गए और पंजीकरण करा लिया और नागरिकता मिल गई, नो। सरकार ने कहा आपको छह माह यहाँ गुजारना पड़ेगा ताकि आप निष्ठा बता सको कि हाँ भारत के लिए ही हो, और भारत सरकार से अनुमति ले लिए तो आप भारत के नागरिक बन गए। ये है शरणार्थियों के लिए तत्कालीन, ये उस समय लागू हुआ। अब आज के संदर्भ में वो आ, कानून इरेलीवेंट है, मीनिंगलेस है, क्योंकि इस समस्या का निराकरण हुए अब सत्तर साल से ऊपर हो गया है। तीसरा जो था वो था विदेशों में रहने वाले नागरिकों को लेकर। तीसरी जो समस्या थी या तीसरा जो आ, प्रावधान किया गया, पहला प्रावधान तो जन्मजात नागरिक के लिए, जिसके बारे में 26 जनवरी डेडलाइन थी। दूसरा प्रावधान शरणार्थियों के लिए, जिसको 19 जुलाई 48 लिया गया उसकी तारीख। तीसरा था विदेशी नागरिकों के लिए, विदेशों, विदेश में रहने वाले लोगों के लिए, वे भारतीयों के लिए जो बाहर रह रहे हैं। विदेशी नागरिक से अर्थ ये नहीं है कि दूसरे देश के नागरिक, यहाँ पर मेरा तात्पर्य है विदेश में रहने वाले भारतीय निवासी, ऐसे भारतीय जो व्यापार, नौकरी आदि के लिए दूसरे देश में हैं और भारतीय नागरिक बनने के लिए जो शर्तें हैं उसे पूरा करते हैं, वे भी पात्रता रखते थे, उन्हें भी नागरिकता दी गई। लेकिन उनके साथ भी कुछ शर्त थी। पहली, दादा दादी नाना नानी में किसी का जन्म अविभाजित भारत में हुआ हो, यानी उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले उनके दादा दादी या नाना नानी में से किसी का जन्म अविभाजित भारत में हुआ हो, बस एक शर्त। मैं फिर से दोहरा दूं, ऐसे भारतीय जो विदेश में रह रहे हैं, देखिए नौकरी के लिए गए हुए विदेश में थे, ऐसी भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में भाग लेने वाले बहुत लोग कनाडा में बसे हुए थे, इंग्लैंड में थे, इंग्लैंड के खिलाफ लड़ रहे थे, इंग्लैंड के पक्ष में लड़ रहे थे, नेताजी सुभाष चंद्र बोस की फौज में थे और दुनिया के कई क्षेत्रों में अपने तरीके से राष्ट्रीय आंदोलन में योगदान दे रहे थे। ऐसे लोगों का क्या होगा? और वहाँ रहते हुए उनके परिवार ने बच्चों को जन्म दिया तो वो बच्चा कहाँ जाएगा? एक तो माँ बाप स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लेने के लिए विदेश में हैं, गदर पार्टी बनाई कनाडा में, नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने आज़ाद हिंद फौज बनाई, सिंगापुर, जापान और जर्मनी और कहाँ कहाँ गए, उनके साथ बहुत सारे सैनिक भी गए और वहाँ रहते हुए परिवार ने बच्चों को जन्म दिया। इन बच्चों का क्या होगा?
नौकरी पेशा वालों का क्या होगा? ऐसे बहुत से लोग थे भारतीय जो विदेश में बसे हुए थे। बहुत से भारतीय सैनिक अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ने गए थे विदेशों में, आज़ाद हिंद फौज के पक्ष में, और बहुत से भारतीय सैनिक अंग्रेज़ों के पक्ष में लड़ने के लिए बाहर गए थे। ये भी आपको जानना चाहिए। तो ऐसी स्थिति में इनके परिवारों का क्या होगा? इनके बच्चों की नागरिकता का क्या होगा? तो उनके लिए ये प्रावधान किया गया कि आपको एक शर्त पूरी करनी होगी। वो पहली शर्त ये है न्यूनतम कि आपके दादा दादी नाना नानी में थे, यानी जो आवेदन कर रहा है उसके दादा दादी नाना नानी भारत में, अविभाजित भारत में जन्म लिए हों। यदि ऐसा है तो दूतावास के माध्यम से, भारतीय राजदूत के माध्यम से प्रार्थना पत्र दे, अपना पंजीकरण कराए और उसके बाद पंजीकरण माने रजिस्ट्रेशन, मैं बार बार बोल रहा हूँ, पंजीकरण यानी रजिस्ट्रेशन, ठीक। तो ये तो हो गई पहली पात्रता। और ये हो गया तात्कालिक इलाज। तात्कालिक मतलब भारत स्वतंत्र हुआ और आनन फानन में उसने कुछ बिंदुओं को लेकर एक नागरिकता संबंधी कुछ कानून बना दिए।